हाई फ्रेंड्स आज हम सीखेंगे डव्ली बॉक्स आई-पी कैमरा में SD Card कैसे कन्फिगर करना है उसके लिए कैमरा को आप ब्राउजर में उपन करेंगे यूजर ने में पास्टोड एंटर करेंगे कैमरा का लाइब व्यू आ गया है अब हम जाएंगे कन्फिगरेशन में सिस्टम में यहाँ पर आप देखेंगे SD Card का उप्शन आ रहा है इस पर क्लिक करेंगे अभी यह मैंने Card इंस्टॉल किया है अभी यह Unformat शो कर रहा है Card का Memory शो कर रहा है 64 MB का मैंने GB का Card इंस्टॉल किया है सेलेक्ट करेंगे यह Card को और Format करेंगे जैसे आप DVRs, NVRs में Hard Disk इंस्टॉल करते हैं एक बार First Time आपको Hard Disk फॉर्मेट करना होता है उसी तरह से हम Camera में भी SD Card को एक बार Format करेंगे depending on the size of card यह थोड़ा सा टाइम लेगा Format करने में हाओा सेलेक्ट कर osoंको एक जाड़ा सेले दाने में कर वहा ह決ा है मैं इंस्टॉल करेंगे मैं फिर्मेट का क delivery में करें झाम के वा कि उम तॉर्म कि और साव उसके पांगे अभी card format complete हो चुका है अभी आप यहाँ पर status देखेंगे तो यह status शो कर रहा है using अब आप जैसे DVR NVR में schedule create करते हैं तो वैसे ही यहाँ पर हम recording का schedule create करेंगे HD card के अंदर यहाँ देखेंगे recording setup का एक option है यहाँ पर enable record select करेंगे record mode override select करेंगे so that कि आपका जैसे ही card full हो तो override करना start कर देगा stream type select करेंगे आपको कि stream में use करना है card को recording mainstream और sub stream अब sub stream use करेंगे तो आप को recording days ज़्यादा मिलेंगे आप mainstream करना चाहेंगे आप mainstream पर कर सकते हैं all day आपको record करना है तो all day select करेंगे और आपको किसी particular time पर recording करना है card में तो आप time भी select कर सकते हैं so for example यहाँ पर मैं all day select करता हूँ और days आपको कोई particular day का करना है या everyday आपको continuous recording चाहिए तो हम यहाँ पर everyday select करेंगे all day तो अभी यह setup हमने create किया है 24 by 7 का everyday and all day select किया हमने तो यह 24 गंटे recording करेगा save successful का message आया तो आपका recording schedule जो है वो save हो चुका है अभी आपको record file नहीं दिखाएगा because अभी हमने on किया है recording तो थोड़ी दिर बाद आप check करेंगे तो आप recording playback कर सकते है thank you friends